हेलो एवरीवन, आप सभी के फेवरेट Audio Article प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आतिफा काजी। तो आज चर्चा का मुद्दा है कि क्या संभव है कोयले का प्रतिस्थापन। हमारा यह आर्टिकल द हिंदू में प्रकाशित लेख coal isn't easy to exclude from sustainable development के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं और साथ ही ये सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी खंड से जुड़ा हुआ है। तो चलिए आज के आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण से संबंधित किसी भी सम्मेलन के शुरू होते ही वृक्षारोपण, प्रदूषण, नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों, प्लास्टिक मुक्त दुनिया और शून्य कार्बन उत्सर्जन जैसी चर्चाओं का बाजार सजने लगता है। और अगर बात वैश्विक सम्मेलन की हो तो तब तो ये चर्चाएं और भी बढ़ जाती हैं। दुनिया के सभी शीर्ष नेता पर्यावरण के समर्थक हो जाते हैं और ऐसी बयानबाजी की जाती है कि जैसे वो जलवायु परिवर्तन और प्रदूषण की समस्या को आज ही खत्म कर देंगे। ऐसी ही चर्चाओं, भाषणों और जुमलों की बाजार में फिर से रौनक लौटने लगी है, क्योंकि दुबई में पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन संबंधी शीर्ष सम्मेलन COP-28 का आयोजन किया जा रहा है। गौरतलब है कि यह पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन संबंधी मुद्दों पर चर्चा करने के लिए शीर्ष मंच है। इस सम्मेलन में दुनिया के लगभग सभी शीर्ष नेता सम्मिलित होते हैं। इसमें मूल रूप से विभिन्न देशों द्वारा ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए उठाए गए कदमों की समीक्षा और आगामी वर्षों में उठाए जाने वाले कदमों पर वार्ता की जाती है। साथ ही साथ सतत विकास पर भी प्रमुख रूप से जोर दिया जाता है। दरअसल सतत विकास का अर्थ है कि वर्तमान के विकास के लिए ऊर्जा संसाधनों का इस तरह से इस्तेमाल किया जाए कि उन्हें भविष्य की जरूरतों के लिए संरक्षित किया जा सके। हालांकि वर्तमान में विकास कार्यों के लिए विद्युत एक प्रमुख कारक है और दुनिया भर में अधिकांश विद्युत उत्पादन कोयले पर ही निर्भर है, जबकि पर्यावरण प्रदूषण को कम करने के लिए मुख्य रूप से कोयले का प्रयोग कम से कम करने और नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों के विकल्पों को बढ़ाने पर जोर दिया जाता है। पर क्या सचमुच कोयले को प्रतिस्थापित करना इतना आसान होगा? ये सुनने में तो निश्चित ही बहुत अच्छा लगता है कि सौर ऊर्जा या पवन ऊर्जा का उपयोग करके बिजली उत्पादन किया जाए, लेकिन सवाल ये है कि क्या वर्तमान परिप्रेक्ष्य में ये संभव है कि समस्त वैश्विक विद्युत आवश्यकता को नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों से पूरा किया जा सके? तो आइए इस विषय पर चर्चा करते हैं कि विश्व की कोयले पर कितनी निर्भरता है और आधुनिक विकास में कोयले की क्या भूमिका है।
दरअसल आधुनिक विकास की कहानी कोयले के बिना तो पूरी नहीं हो सकती। जब मनुष्य ने कोयले की खोज की, उस समय कोयले का इस्तेमाल केवल भोजन पकाने के लिए ईंधन के रूप में ही किया जाता था। लेकिन भाप के इंजन की शुरुआत के साथ ही विकास के इंजन ने भी गति पकड़ ली और विकास के इस इंजन को गति देने का काम किया कोयले ने। औद्योगिक क्रांति जो 18वीं शताब्दी में शुरू हुई, कोयले से प्रेरित थी, जिसने मानव समाज को अभूतपूर्व आर्थिक और तकनीकी प्रगति के युग में कदम रखने को प्रेरित किया। कोयले की व्यापक उपलब्धता और सामर्थ्य ने इसे भाप इंजनों, कारखानों और बाद में बिजली उत्पादन संयंत्रों को बिजली देने के लिए ऊर्जा स्रोत बना दिया। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि कोयला आधुनिक विकास की रीढ़ है। 19वीं और 20वीं सदी की शुरुआत में कोयले से चलने वाले बिजली संयंत्रों का प्रसार हुआ और जिससे शहरों को रोशन करने, मशीनरी संचालित करने और दुनिया के आधुनिकीकरण के लिए आवश्यक ऊर्जा प्रदान की गई। संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और यूरोप जैसे क्षेत्रों में कोयला संसाधनों की प्रचुरता ने इस अवधि के दौरान उनकी आर्थिक शक्ति में महत्वपूर्ण योगदान दिया। 21वीं सदी में वैश्विक बिजली उत्पादन के लिए कोयला प्रमुख संसाधन हो गया। विकास की अवधारणा कोयले पर निर्भर होने लगी। असल में बढ़ती वैश्विक ऊर्जा मांग को पूरा करने तथा बिजली की आपूर्ति करने के लिए लगभग सभी देश कोयले पर निर्भर होने लगे। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी या आईईए के मुताबिक वर्ष 2020 में वैश्विक बिजली उत्पादन में कोयले की हिस्सेदारी लगभग 35 प्रतिशत थी। इसके अलावा कोयले का महत्व अर्थव्यवस्था में इसलिए भी बढ़ने लगा क्योंकि ये आसानी से कम लागत में उपलब्ध होने के साथ ही लाखों लोगों की आजीविका का स्रोत भी बन गया। विकासशील देश विशेष रूप से अपनी ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए कोयले पर बहुत अधिक निर्भर हैं। तेजी से बढ़ती आबादी और औद्योगिक क्षेत्रों वाले देश जैसे चीन और भारत स्थिर और किफायती ऊर्जा आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए कोयला आधारित बिजली संयंत्रों में निवेश करने के लिए बाध्य हैं। कोयले की सामर्थ्य और प्रचुरता इसे एक आकर्षक विकल्प बनाती है, खासकर उन क्षेत्रों में जहां वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत आसानी से उपलब्ध या लागत प्रभावी नहीं हो सकते हैं। आंकड़ों के माने तो वर्ष 2022 में वैश्विक कोयला उत्पादन में 8.2 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। विश्व ऊर्जा और जलवायु सांख्यिकी की ईयर बुक 2022 के अनुसार एशिया वैश्विक कोयला की 70 प्रतिशत आपूर्ति करता है और इस वर्ष उसके कोयला उत्पादन में 11 फीसदी की वृद्धि हुई है। इसके साथ ही चीन विश्व का सबसे बड़ा कोयला और लिग्नाइट उत्पादक देश है। तो ये तो हुई उत्पादन की बात, लेकिन अब अगर उपभोग स्तर पर देखा जाए तो कोयले के उपभोग के प्रतिशत में भी वृद्धि हुई है।
साल 2022 में वैश्विक कोयले के उपभोग में 6.3 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। सांख्यिकी डेटा के अनुसार एशियाई देशों में कोयले की खपत में बढ़ोतरी हुई है, जबकि यूरोपीय देशों में कोयला खपत की दर अपेक्षाकृत धीमी है। ये आंकड़े बताते हैं कि कोयला विकास के साथ इस तरह से गुथा हुआ है कि एकदम से कोयले के उपभोग को बंद नहीं किया जा सकता। चलिए, ये तो हुई वैश्विक आंकड़ों की बात। अब ये जान लेते हैं कि भारत में इसकी स्थिति क्या है। तो हमने देखा कि ऊर्जा आवश्यकता सीधे तौर पर विकास और आबादी से जुड़ी हुई है और जिस देश की जितनी अधिक आबादी होगी, उस देश की ऊर्जा मांग भी उतनी ही ज्यादा होगी। भारत जो अब विश्व की सबसे बड़ी आबादी वाला देश बन गया है, इसकी ऊर्जा संबंधी मांग में भी वृद्धि हुई है। चूंकि प्रति व्यक्ति ऊर्जा का सीधा संबंध मानव विकास सूचकांक से है, इसलिए हम उम्मीद कर सकते हैं कि निकट भविष्य में भारत की ऊर्जा जरूरतें बढ़ेंगी। इसके अलावा बिजली सुरक्षा केवल बिजली की विश्वसनीय और स्थिर आपूर्ति से ही हासिल की जा सकती है, जो हमेशा किफायती मूल्य पर मांग से मेल खा सके। 2022 में भारत की प्राथमिक ऊर्जा खपत के 36.44 एक्साजूल में से केवल 10.4 प्रतिशत ऊर्जा ही नवीकरणीय ऊर्जा यानी पनबिजली, सौर और पवन ऊर्जा से प्राप्त हो सकी है, जबकि कोयला, तेल और गैस का योगदान क्रमशः पचपन दशमलव एक प्रतिशत और तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत है। वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान भारत में कोयले से चलने वाले थर्मल पावर प्लांट यानी टीपीपी से चौहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत बिजली उत्पादन हुआ था। भारत की बढ़ती ऊर्जा संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए थर्मल पावर प्लांट द्वारा विद्युत उत्पादन लगातार बढ़ रहा है, जो सीधे तौर पर देश की ऊर्जा संबंधी जरूरतों से संबंधित है। इसके अलावा देश का कोयला क्षेत्र बुनियादी ढांचे के विकास और बिजली, इस्पात, सीमेंट और एल्यूमीनियम उद्योगों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो कि लाखों लोगों को रोजगार देता है। आज भारत अपनी तमाम आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जिस तरह से कोयले पर निर्भर है, उन परिस्थितियों में कोयले को प्रतिस्थापित कर पाना बहुत ही मुश्किल है। दरअसल भारत में टीपीपी द्वारा उपयोग किया जाने वाला छियानवे प्रतिशत कोयला घरेलू खदानों से आता है और यही वजह है कि भारत में बिजली इतनी सस्ती है। केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण यानी सीईए की राष्ट्रीय विद्युत योजना का अनुमान है कि भारत में टीपीपी क्षमता वित्त वर्ष 2023 में 212 गीगावाट से बढ़कर वित्त वर्ष 2032 तक दो सौ उनसठ से दो सौ बासठ गीगावाट तक पहुंच जाएगी।
अब अगर भारत में नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की बात की जाए तो सीईए के अनुमानों के मुताबिक भारत का राष्ट्रीय ग्रिड वित्तीय वर्ष 2031-32 तक सैंतालीस गीगावाट बैटरी भंडारण क्षमता और 27 गीगावाट पंप भंडारण परियोजनाओं को जोड़कर विभिन्न नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से मात्र 924 टेरावाट घंटा बिजली का ही उत्पादन किया जा सकता है, जो कि हमारी आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त नहीं होगा। इसके अलावा भारत में बैटरी भंडारण क्षमताओं में किसी भी बड़ी वृद्धि के लिए लिथियम, कोबाल्ट, निकल और ग्रेफाइट जैसे महत्वपूर्ण खनिजों के आयात की आवश्यकता होगी, जो भारत की अर्थव्यवस्था पर अधिक बोझ डालेंगे। लेकिन अब सवाल यह है कि विकास कार्यों में कोयले की इतनी आवश्यकता होने के बावजूद इसके उत्पादन और उपयोग पर रोक लगाने की मांग क्यों की जा रही है? तो दरअसल कोयला उद्योग और थर्मल पावर प्लांट लंबे समय से वैश्विक ऊर्जा उत्पादन में महत्वपूर्ण योगदान करता रहे हैं, लेकिन वो कई पर्यावरणीय, स्वास्थ्य और सामाजिक चुनौतियों के साथ आते हैं। कोयले के दहन से कार्बन डाइऑक्साइड सहित कई ग्रीन हाउस गैसें निकलती हैं, जो कि जलवायु परिवर्तन में योगदान करती हैं। साथ ही थर्मल पावर प्लांट भी बड़ी मात्रा में CO2 उत्सर्जित करते हैं, जो पृथ्वी के गर्म होने और संबंधित प्रभावों जैसे समुद्र के स्तर में वृद्धि, चरम मौसम की घटनाओं और पारिस्थितिक तंत्र व्यवधान में योगदान करते हैं। जलवायु परिवर्तन को कम करने और वैश्विक जलवायु व पर्यावरणीय लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए ही कोयले से दूर जाना समय की मांग हो गया है। इसके अलावा कोयला और ताप विद्युत संयंत्रों से जुड़ा सबसे तात्कालिक और प्रमुख नुकसान वायु प्रदूषण है। दरअसल कोयले के दहन से वातावरण में विभिन्न प्रकार के प्रदूषक उत्सर्जित होते हैं, जिनमें sulphur dioxide, nitrogen oxide, particulate matter और पारा जैसी भारी धातुएं शामिल हैं। ये प्रदूषक स्मॉग और अम्लीय वर्षा के निर्माण में योगदान करते हैं, जिससे वायु की गुणवत्ता और पारिस्थितिकी तंत्र पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। इसके अतिरिक्त सूक्ष्म कण महत्वपूर्ण स्वास्थ्य जोखिम पैदा करते हैं, जिससे कि श्वसन और हृदय संबंधी बीमारियां होती हैं। साथ ही कोयला खनन और बिजली संयंत्र संचालन के लिए अक्सर पर्याप्त जल संसाधनों की जरूरत होती है। निष्कर्षण प्रक्रियाएं आसपास के जल स्रोतों को भारी धातुओं और अन्य प्रदूषकों से दूषित करती हैं, जिससे जलीय पारिस्थितिकी तंत्र प्रभावित होता है और जैव विविधता पर इसका गंभीर प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा थर्मल पावर प्लांट में उपयोग की जाने वाली शीतलन प्रणालियां जल निकायों के थर्मल प्रदूषण का कारण बन सकती हैं, जिससे जलीय जीवन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। वैश्विक जल पारितंत्र के प्रभावित होने में कोयला दहन और थर्मल पावर प्लांट्स की बड़ी भूमिका है। इसके अलावा जहां पर भी कोयले का खनन होता है, वहां का धरातल भी बुरी तरह प्रभावित होता है, जिससे उस स्थान की मृदा और वनस्पतियों को नुकसान पहुंचता है। और देखा जाए तो एक तरह से ये समग्र पर्यावरण को ही प्रभावित करता है।
अब यहाँ ये सवाल उठता है कि जब कोयला इतना अधिक हानिकारक है तो इसका इस्तेमाल ही विकास कार्यों में क्यों किया जा रहा है? क्या इसे अन्य कारकों से विस्थापित नहीं किया जा सकता है? और आखिर कोयले को प्रतिस्थापित करना इतना चुनौतीपूर्ण क्यों है? तो दरअसल कोयले को विस्थापित न करने का सबसे बड़ा कारण इसकी आसानी से उपलब्धता है। कोयले के आसानी से उपलब्ध होने की वजह से ही तमाम देशों के लिए इसका खनन करना आर्थिक रूप से अधिक लाभदायक है। साथ ही कोयला विश्व के लगभग सभी हिस्सों में आसानी से उपलब्ध है और जिसकी वजह से जिन देशों को इसका आयात करना पड़ता है, उनके लिए भी ये अधिक महंगा नहीं है। ऊर्जा उत्पादन के लिए भी दुनिया की जीवाश्म ईंधन पर इतनी अधिक निर्भरता है कि आपूर्ति की गई कुल ऊर्जा का 80 प्रतिशत उत्पादन जीवाश्म ईंधन द्वारा होता है। 2022 में वैश्विक ऊर्जा उत्पादन में तेल, कोयला और गैस का हिस्सा 27 प्रतिशत और 23 प्रतिशत था, जबकि सौर और पवन ऊर्जा स्रोतों ने कुल मिलाकर केवल 2.4 प्रतिशत का योगदान दिया। साथ ही साथ भारत जैसे कोयला प्रधान देशों में तो ये लाखों लोगों की आजीविका का साधन भी है। इसके अलावा अगर नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों से विद्युत उत्पादन की बात की जाए तो यहाँ सबसे बड़ी समस्या ये है कि हर जगह समान मात्रा में नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन उपलब्ध नहीं है। साथ ही इन संसाधनों से ऊर्जा प्राप्त करना कहीं ना कहीं मौसमी दशाओं और प्राकृतिक स्थितियों पर निर्भर करता है। इसके अतिरिक्त इन संसाधनों से ऊर्जा प्राप्त करना अत्यधिक महंगा है, जो कि अल्पविकसित और विकासशील देशों पर आर्थिक बोझ बढ़ा सकता है। तो इन सब मुद्दों के बाद ये सवाल है कि इसमें आगे की राह क्या हो सकती है। तो निष्कर्षतः कहा जा सकता है कि बिजली उत्पादन के लिए कोयला का वैश्विक महत्व ऊर्जा के एक विश्वसनीय और किफायती स्रोत के रूप में वर्तमान भूमिका में गहराई से निहित है। हालांकि कोयला दहन से जुड़ी पर्यावरणीय चुनौतियों के लिए एक संतुलित दृष्टिकोण की जरूरत है, जो ऊर्जा सुरक्षा की आवश्यकता और जलवायु परिवर्तन की समस्या को हल करने की अनिवार्यता दोनों पर विचार करे। ऐसी परिस्थितियों में बुद्ध के मध्यम मार्ग का पालन करना ही सबसे उचित विकल्प रहेगा, यानी कोयले के इस्तेमाल को एकदम से बंद न करके बल्कि शनैः शनैः यानी धीरे धीरे घटाया जाए और नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों से ऊर्जा उत्पादन को धीरे धीरे बढ़ाया जाए। इससे क्या होगा कि देशों पर अचानक से आर्थिक दबाव भी नहीं बढ़ेगा और समस्या भी खत्म हो जाएगी। हालांकि कोयले से जुड़ी चुनौतियां महत्वपूर्ण हैं, लेकिन कुछ तकनीकीगत सुधार करके इससे होने वाली हानि को काफी हद तक कम किया जा सकता है।
सुपर क्रिटिकल और अल्ट्रा सुपर क्रिटिकल कोयला आधारित बिजली संयंत्र जैसी उन्नत प्रौद्योगिकियां दक्षता में सुधार कर सकती हैं और उत्सर्जन को कम कर सकती हैं। इसके अतिरिक्त कार्बन कैप्चर और भंडारण प्रौद्योगिकियों के लिए अनुसंधान और विकास में निवेश कोयला दहन के पर्यावरणीय प्रभाव को कम करने में उपयोगी सिद्ध होगा। साथ ही आर्थिक रूप से संपन्न विकसित देशों को नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों से विद्युत उत्पादन करने पर ज्यादा जोर देना चाहिए और साथ ही अल्पविकसित और विकासशील देशों को इस दिशा में कदम बढ़ाने के लिए आर्थिक रूप से सहयोग करना चाहिए। तो व्यूअर्स, चर्चा को विराम देते हुए नोट कर लेते हैं आज का सवाल। ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कोयले को भारत में प्रतिस्थापित करना सरल नहीं होगा, इस कथन की समीक्षा कीजिए। तो आज के एपिसोड में इतना ही। हमारा एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। तो मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में किसी और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।